Hello guys, welcome back to our another video. Guys, इससे पहले हमने लास्ट चैप्टर्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न्स को डिटेल में जाना था, वो भी बिल्कुल इजी वे में। जिन्होंने कैंडलस्टिक्स के चैप्टर को अटेंड नहीं करा है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक पर जाकर देख सकते हैं। तो गाइस चलिए चलते हैं अपने अगले चैप्टर पर कि जब मार्केट यूटर्न लेता है तो support and resistance कैसे बनता है, ये काम कैसे करता है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है और इनसे सेटअप कैसे बनाया जा सकता है। इन सभी सवालों के जवाब इतने इजी वे में मिलेंगे कि कभी भूल नहीं पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं, और उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हमारे इंट्राडे सीरीज के चैप्टर तुरंत अपडेट हो जाए। ओके गाइस, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं रेजिस्टेंस एंड support की। ओके, कि support and resistance होता क्या है। ओके गाइस, जब भी मार्केट अपनी रैली कंटिन्यू कर रहा होता है तो वो किसी एक पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पर आके वापस अपना यूटर्न ले लेता है, देन वापस से वो किसी एक पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पर जाके वापस से यूटर्न ले लेता है, यू. ओके गाइस, तो ये जो सिनेरियो बनता है, इस सिनेरियो के अंदर सबसे बड़ा रोल होता है रेजिस्टेंस का एंड support का। ओके, समझ पा रहे हो गाइस, ये जो मोमेंटम हुआ है ये support and resistance की वजह से होता है। ओके, तो अब समझ लेते हैं कि ये होता कैसे है। गाइस, जब भी मार्केट इस प्राइस पॉइंट पर आता है तो यहाँ पे कुछ बायर्स बैठे रहते हैं जो ये सोचते हैं कि मेरे को इससे बेस्ट प्राइस बाय करने के लिए और कहीं नहीं मिल सकता। तो वो क्या करते हैं, अपना ट्रेड इनिशिएट कर देते हैं यहाँ पे। वो जैसे ही अपना ट्रेड इनिशिएट करते हैं तो मार्केट ऊपर की तरफ मोमेंटम करने लग जाता है। जब मार्केट इस प्राइस पॉइंट पे पहुंचता है तो जो सेलर्स होते हैं वो ये सोचते हैं कि मेरे को इससे बेस्ट प्राइस पॉइंट और दोबारा नहीं मिलेगा, तो वो वापस से यहाँ पे अपना ट्रेड इनिशिएट कर देते हैं। तो जैसे ही वो ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट करते हैं तो मार्केट नीचे की तरफ मूव करने लग जाता है। अब इस प्राइस पॉइंट पे क्या होगा, जो बायर्स यहाँ पे ट्रेड मिस कर दिए थे, कि जिन लोगों से यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिस हो गई थी, अब वो वापस से इस प्राइस पॉइंट का वेट कर रहे थे। अब जैसे ही मार्केट इस प्राइस पॉइंट पर आएगा, जो बाकी बायर्स थे जिनका यहाँ पे ट्रेड मिस हो गया था, अब वो यहाँ पे आके अपना ट्रेड वापस से इनिशिएट करेंगे। तो जैसे वो यहाँ पे अपना ट्रेड इनिशिएट करेंगे, मार्केट वापस से बाउंस होगा और मार्केट ऊपर की तरफ चला जाएगा। सेम सिनेरियो जो यहाँ पे हुआ है वही यहाँ पे होगा। जो सेलर यहाँ पे मिस हो गए थे अब वो यहाँ पे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। ओके, तो इस सिनेरियो से मार्केट में support and resistance बनता है। Okay, support and resistance, support में क्या होता है ना कि बायर्स बैठे रहते हैं जो कि प्राइस को नीचे जाने से रोकते हैं, और रेजिस्टेंस में सेलर्स बैठे रहते हैं जो कि प्राइस को ऊपर जाने से रोकते हैं। यानी उनका एक टारगेट होता है कि प्राइस को हम यहाँ से ऊपर नहीं ले जाने देंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि support and resistance क्या होता है। ओके, एंड एक और इम्पोर्टेंट बात कि जो support and resistance होते हैं ना, वो एक लाइन नहीं होते। ओके, अगर आप ऐसे ड्रॉ करते हो ना मार्केट के अंदर, मान लीजिए एक मूवमेंट हो रहा है, मूवमेंट होने के बाद में अगर आप किसी support या रेजिस्टेंस को इस तरीके से ड्रॉ कर रहे हो तो वो वैलिड नहीं है।
हालांकि वैलिड रहेगा वो, लेकिन इस सिनेरियो के अंदर क्या होगा ना कि आपको कन्फ्यूजन्स बहुत ज़्यादा होंगे। तो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि आप support and resistance को ड्रॉ कैसे कर सकते हैं, आपको ड्रॉ कैसे करना चाहिए, उसका एक तरीका बता रहा हूँ कि आपको पॉसिबली जितना हो सके ना आप support and resistance को एक जोन में ड्रॉ करने की कोशिश करो। उससे क्या होगा, मार्केट जब भी मूवमेंट करेगा ना तो आपको उसके मोमेंटम की, क्योंकि क्या होता है ना, जैसे अभी बता दिया भाई मार्केट इस तरीके से कभी मूवमेंट नहीं करेगा कि आपने कोई चैनल ड्रॉ कर दिया, चैनल ड्रॉ करने के बाद में मार्केट आपके उस चैनल में यू चलेगा। यू कभी नहीं चलता गाइस, ऐसा मार्केट कभी मूव नहीं करेगा। मार्केट किस तरीके से मूव करता है, मार्केट यू मूव करेगा, U U U U and U, okay, इस तरीके से मार्केट मूव करता है। ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया तो नहीं मार्केट तो भी यहाँ आएगा और यहाँ से ही वापस यू टर्न लेगा, ऐसा नहीं होता है। तो सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है ना कि आप एक जोन बना लो। अगर आप एक जोन ड्रॉ करोगे ना तो उससे क्या होगा कि आपकी प्रोबेबिलिटी जो रहेगी ट्रेड करने की वो और भी ज़्यादा क्लियर हो जाती है। यानी मार्केट अब चाहे यहाँ से रिट्रेस करे तो भी आपको टेंशन नहीं है, यहाँ से करे तो भी कोई टेंशन नहीं है, यहाँ से करे तो भी कोई टेंशन नहीं है। ओके, तो ये समझना है अपन को, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, कोई ज़्यादा हैवी नहीं है, बस इतना सा समझना है कि support पे बायर्स बैठे रहते हैं, रेजिस्टेंस पे सेलर्स बैठे रहते हैं। बायर्स कोशिश करेंगे कि वो अपने support को मेंटेन रखें और जो सेलर्स है वो कोशिश करेंगे कि वो अपना रेजिस्टेंस को मेंटेन रखें। ओके, तो अब मैं बता दूं, ये जितनी बार टच करेगा मार्केट वो उतना ही वीक होता रहता है। जैसे मान लो मार्केट इस प्राइस पॉइंट पे आया, यहाँ पे आने के बाद में मार्केट इतना यहाँ पे मार्केट स्ट्रॉन्ग रहेगा ना, मार्केट यहाँ पे उससे थोड़ा कम स्ट्रॉन्ग रहेगा और थर्ड टाइम उससे और ज़्यादा वीक हो जाएगा। तो support and resistance कब तक वैलिड रहेगा, जब तक कि वो थ्री टाइम टच ना हो जाए, थ्री टाइम तक वैलिड है। जितनी बार वो टच करेगा उतनी उसकी प्रोबेबिलिटी कम होती जाएगी। ओके, तो अब अपन चार्ट पे समझ लेते हैं। ओके गाइस, तो अपन यहाँ पे देखें तो यहाँ पे support कहाँ बन रहा है गाइस, एक support यहाँ पे बन रहा है, मार्केट यहाँ पे मल्टीपल टाइम टच हुआ है। ओके, यानी ये एक support की तरह काम कर रहा है। रेजिस्टेंस की बात करें, रेजिस्टेंस कहाँ होगा गाइस, ये रहेगा रेजिस्टेंस, ये वाला पॉइंट। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि मार्केट ज़रूरी नहीं है कि आप जो बुक्स में पढ़ोगे जो आपको बताएगा कि मार्केट यू ही रहेगा तो ही वो वैलिड माना जाएगा, ऐसा नहीं होता है। मार्केट कभी भी एक चैनल में नहीं चलता है। मार्केट अगर आप मैं यहाँ पे मोमेंटम दिखाऊं तो मार्केट ने यहाँ पे मूवमेंट किया, देन अगर विक को भी अपन ऐड करें तो ऐसा हुआ, देन वापस आया, वापस से support लिया, रेजिस्टेंस को थोड़ा सा यहाँ पे एक फेक ब्रेकआउट हुआ है। ओके, इसको फेक ब्रेकआउट बोलते हैं। जो सिनेरियो बना है ना यहाँ पे, ये होता है फेक ब्रेकआउट, ये वाला।
ओके, देन क्या हुआ, देन मार्केट ने वापस से यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आया, support लिया, वापस से रेजिस्टेंस लिया, वापस से support लिया एंड देन मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस को तोड़ते हुए एक रिट्रेस किया। रिट्रेस करने के बाद में मार्केट ने अपनी रैली को कंटिन्यू किया। ओके, आप देख पा रहे हो ये सिनेरियो बनता है। ओके, तो जो मार्केट होता है ना, मार्केट support लेगा, रेजिस्टेंस करेगा, एक चैनल, मतलब ये आपको एक चैनल की तरह दिखेगा मार्केट, ना तो ऊपर जाते हुए ना ही नीचे जाते हुए, एक सर्टन अनसर्टन पीरियड में जा, चला जाता है मार्केट, तब support and resistance काम आता है। ओके, अब आप support and resistance को आइडेंटिफाई कर लिया आपने, जैसे मान लो यहाँ पे अपन ने अभी आइडेंटिफाई किया था मार्केट का, तो अब आप यहाँ पे ट्रेड कैसे ले सकते हो। अब अपन बात करेंगे यहाँ पे सेटअप लेने की कि आप अपना यहाँ पे एक सेटअप कैसे बना सकते हो। तो सिंपल सा सिनेरियो है, मार्केट एक रेंज में आपको दिख रहा है कि मार्केट ने प्रीवियस टाइम यहाँ पे support लिया है और प्रीवियसली यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है। देन आप वेट करो यहाँ पे, जब भी मार्केट यहाँ पे आए तो कंफर्मेशन का वेट करो, मार्केट का सिनेरियो कैसा बन रहा है। उसके बाद में आप यहाँ पे एक बाइंग की प्लानिंग कर सकते हो इस सिनेरियो के अंदर, और वेट करना है, पेशेंसली वेट करना है। ऐसे नहीं कि आप यहाँ पे तो ये रेजिस्टेंस तक पहुँचा भी नहीं है और यहाँ पे ट्रेड ले लो, नहीं, आपको वेट करना है, कोई दिक्कत नहीं, मार्केट को यहाँ आ जाने दो तब ले लो। यानी आपको रेजिस्टेंस पे तो सेल करना है और support पे बाय करना है। ओके, इतना सा ध्यान रखना है, जब भी मार्केट support पे आए थोड़े बहुत कंफर्मेशन आने दो, कंफर्मेशन आते ही आप यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। ओके, तो ये सिंपल सा सिनेरियो है, हार्ड नहीं है, बस आपको सिंपल सी चीज़ समझनी है कि मार्केट बार बार कहाँ रिट्रेस कर रहा है, मार्केट कहाँ से बाउंस बैक हो रहा है, मार्केट कहाँ बाउंस हो रहा है, वो आपको समझ में आ जाएगा तो आप support and resistance आराम से ड्रॉ कर पाओगे। ओके गाइज, आई होप आपको हमारा वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया और आपको अगर कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।